नमस्कार दोस्तों, रंजीत तंजोर आर्ट में आपका स्वागत है। और ये पांचवी पेंटिंग है पंद्रह बाय अट्ठारह इंच की, और इसको धन लक्ष्मी बोलते हैं। धन लक्ष्मी मतलब कि अधिकतर धन लक्ष्मी ही अपने घर में लगाने के लोग पसंद करते हैं। वैसे लक्ष्मी जी सारे एक ही होते हैं, पर फिर भी अगर हाथी अगर आसपास हो और तो उसको गज लक्ष्मी बोलते हैं। और ये धन की वर्षा कर हो रही है, जैसे गोल्ड के घड़ों में से, गोल्ड के पात्र में से, तो इनको धन लक्ष्मी बोलते हैं। और पूरा इसमें गोल्ड का काम ही हुआ है इस पेंटिंग में। यहाँ तक कि कमल में भी गोल्ड लगा हुआ है, साड़ी में भी गोल्ड लगा हुआ है और काफ़ी जगह गोल्ड लगा हुआ है। तो सबसे पहले हम स्केच करते हैं। स्केच करने के बाद एम्बोज करते हैं और एम्बोज के बाद में हम गोल्ड लगाते हैं और गोल्ड के ऊपर जो बारीक काम है हुआ हुआ ये हम बाद में करते हैं। और बारीक काम होने के बाद में इसमें तो डायरेक्ट गोल्ड पे काम हुआ, पर जहाँ प्लेन कलर भरना हो जैसे कि कमल में और इसमें कान के आसपास जो कमल के फूल है उसमें दिख रहा होगा आपको, तो ये प्लेन कलर करते हैं। और फिर बाद में हम शेडिंग लगाते हैं उसमें ब्रश से। जो सल सेड जो ये सब काम कर रखा है ये ब्रश का है, पूरे बारीक ब्रश का और मिनीचर वर्क है और फुल गोल्ड में है ये पेंटिंग, फुल गोल्ड में बोल सकते हैं। कलरिंग का काम बहुत कम किया हुआ है। और इस तरह की मंदिर की पेंटिंग हम ही लोगों ने शुरू की है, क्योंकि आर्टिस्टों को ये पेंटिंग इतनी छोटी बनाने में पेमेंट नहीं मिलता है, बहुत कम पेमेंट मिलता है, ये बात सही है। पर फिर भी हम मैंने ये बीड़ा उठाया है, क्योंकि पहले क्या करते थे कि सिर्फ पोस्टर फ्रेम करा के छोटे-छोटे और मंदिर में रखते थे, पर मैंने मैंने ये शुरुआत की है पेंटिंग बनाने की। छोटी मतलब छः बाय आठ इंच में भी विथ फ्रेमिंग साइज ये भी बनाना चालू किया है। और आप मेरे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में जाके घर के मंदिर की पेंटिंग देख सकते हैं। काफ़ी वीडियो मैंने अपलोड कर रखे हैं, बहुत सारी पेंटिंग बना चुका हूँ और बहुत सारी बन रही है। तो जैसे जैसे हर पेंटिंग बन रही है तो उसका मैं वीडियो बना रहा हूँ और शेयर कर रहा हूँ। और उसके अलावा इस तरह की पेंटिंग गिफ्ट देने में भी काफ़ी अच्छा रहता है, क्योंकि अगर हम गिफ्ट देंगे कोई भी चीज़ तो टूट जाएगी, पैसे देंगे खर्च हो जाएंगे, पर ये पेंटिंग लगी रहेगी किसी के घर में तो हमेशा याद करेगा कि भाई उस फलाने ने ये पेंटिंग दी थी हमको। और जब भी पेंटिंग सालों साल हमेशा उसके उस सामने वाले के पास रहेगी। साथ साथ अपने धर्म का प्रचार प्रसार भी हो, सनातन धर्म का प्रचार भी होगा, हिंदू धर्म का प्रचार भी होगा। तो भगवान ने मुझे इस निमित्त बनाया है तो मैं कभी किसी को मना नहीं करता हूँ पेंटिंग के लिए। हर साइज की, हर तरह की। और आपके घर पे दिल्ली एनसीआर में अगर मेरे को कोई बुलाता है तो मैं घर पे जाके नाप लेके और उस हिसाब से भी पेंटिंग बनाता हूँ कि कईयों की जगह कम होती, लंबाई ज़्यादा कम होती है, चौड़ाई ज़्यादा होती है, या कईयों की लम लंबाई ज़्यादा होती है, चौड़ाई कम होती है, तो उस हिसाब से स्केच करके फिर मैं पेंटिंग बनाता हूँ, स्केच उनको बताता हूँ। उसके बाद कोई वेरी चेंज करना हो तो चेंज करके वापस स्केच करता हूँ, क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है कि एक पेंटिंग के लिए दस बार स्केच करना पड़ता है, पर वो मैं करता हूँ क्योंकि मैं सोचता हूँ कि भगवान का काम है और हमको, मुझे इसमें खरा उतरना है। क्योंकि ये मान के चलो कि भगवान की पेंटिंग कोई बना रहा है और उसके बाद में उसका जीवन चल रहा है तो बिना भगवान की कृपा के नहीं चल सकता है। तो जहाँ पे भी ये पेंटिंग जाए उसकी बरकत हो, उसको उसकी आत्मा तृप्त हो, या ये मेरी कोशिश पूरी होती है कि वो अपने दिल से मान ले कि भगवान आए हैं मेरे घर, जो उनके ख्यालों में, ख्वाबों में और सोच में थी, जो आत्मा में था, वो उस तरह की पेंटिंग उनको बनी ही, तो मेरे लिए सबसे बड़ा अवार्ड होता है वो। और जितना ज़्यादा पेंटिंग मैं बना सकूँ मेरी लाइफ में, उतनी ज़्यादा मैं पेंटिंग बनाने की कोशिश करूँगा। मेरा ऐसा, मेरा संकल्प है कि आखिरी सांस तक मुझे पेंटिंग बनाने का भगवान मौका दे और मैं वही कर रहा हूँ। और मेरा नंबर अगर आपके, आपने नोट नहीं किया हो पहले वाले वीडियो में तो आप नोट करिए, मेरा नंबर है nine three one double three double two four three one. और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरे वीडियो को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।